हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है create Klaviyo subscriber from Elementor form submission. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं एलिमेंटर और klaviyo के बीच में कि जब भी कोई न्यू फॉर्म सबमिशन रिसीव्ड होगा एलिमेंटर फॉर्म पे तो ऑटोमेटिकली जिस पर्टिकुलर पर्सन ने वो फॉर्म फिल करा है वो particular person as a subscriber add हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा klaviyo में। जी हाँ, पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है एलिमेंटर, एक्शन स्टेप में आपको लेना है klaviyo, जो कि एक पॉपुलर ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर है। तो क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं बिना किसी कोडिंग स्किल्स के? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो एलिमेंटर का अकाउंट है उसको लॉगिन कर लेना है आपके ब्राउज़र में और पर्टिकुलर फॉर्म ओपन कर लेना है जिस पे आप काम कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको klaviyo का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना है आपके ब्राउज़र में पहले ही, ठीक है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी कोई पर्टिकुलर पर्सन या यूज़र फॉर्म फिल करे एलिमेंटर पे, मतलब एलिमेंटर फॉर्म फिल करे, तो ऑटोमेटिकली वो particular person as a subscriber create हो जाए klaviyo में। यह हमारा कंप्लीट ऑब्जेक्टिव है। तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस बिना किसी देरी के। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पर मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ create Klaviyo subscriber from Elementor form submission. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं वर्कफ्लो ऑटोमेशन इंटीग्रेशन वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। चूज़ ऐप में आपको यहाँ पर चूज़ करना है एलिमेंटर।
तो हम इधर पर सर्च करते हैं Elementor और नीचे से आपको Elementor चूज़ कर लेना है। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पर चूज़ करना है न्यू फॉर्म सबमिशन और आपको यहाँ पर एक वेबहुक यूआरएल मिल जाएगा। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग रोल प्ले करता है, या एज अ ब्रिज की तरह काम करता है और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से आपको Elementor और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। नीचे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी कैसे आपको ये पूरा प्रोसेस करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कैसे आपको यहाँ पर वेबहुक का सेटअप करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर वेबहुक यूआरएल को करना है कॉपी और नीचे आप देख सकते हैं शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा ना log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ जब हम वेबहुक यूआरएल की मदद से Elementor और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर लेंगे, उसके बाद हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है Elementor फॉर्म में, जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम वेबहुक का सेटअप करेंगे। इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ Elementor फॉर्म पे। तो इस पर्टिकुलर फॉर्म पे मैं काम कर रहा हूँ। इधर पर आप देख सकते हैं मैं डिटेल्स कैप्चर कर रहा हूँ, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ईमेल, ठीक है। आप आपके हिसाब से फॉर्म को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो वेबहुक का सेटअप आप कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको जाना है फॉर्म्स में, ठीक है, आपको फॉर्म्स ओपन करना है। फिर आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, तो आपको यहाँ पर एक्शंस आफ्टर सबमिट पे क्लिक करना है। फिर आपको इधर पर ऐड बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको वेबहुक ऐड करना है। ओके, इधर से आप वेबहुक ऐड करेंगे और नीचे आपको वेबहुक में जाके यहाँ पर वेबहुक यूआरएल ऐड कर देना है जो आपको Pabbly Connect से मिला है। तो हमने इस वेबहुक यूआरएल को कर लिया था कॉपी, हम सिंपली इसको यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पर पब्लिश पे क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपका वेबहुक का सेटअप हो जाएगा। जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर हमने वेबहुक का सेटअप कर लिया है। अब हम प्रीव्यू चेंजेस पे क्लिक करते हैं, तो इस पर्टिकुलर फॉर्म में हम एक टेस्ट सबमिशन करेंगे, ठीक है। तो जो भी डिटेल्स हम इस पर्टिकुलर फॉर्म में फिल करेंगे वो डिटेल्स हमको कैप्चर हो जाएंगी Pabbly Connect में, ठीक है। तो आइए इधर पर डमी डिटेल्स फिल करते हैं। यहाँ पर हम एक टेस्ट सबमिशन करते हैं। ओके, तो फर्स्ट नेम हम दे देते हैं for example John, last name हम दे देते हैं for example Milton, and email address हम दे देते हैं for example John five six seven at the rate Pabbly tutes dot com, ठीक है। तो आप इधर पर अज्यूम कर सकते हैं ये एक डमी पर्सन है जो फॉर्म फिल कर रहा है, ठीक है। सेंड पे क्लिक करते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं your submission was successful. Okay, Pabbly Connect में वापस चलते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर हमको फॉर्म नेम शो रहा है न्यू फॉर्म, और इधर पर हमको कुछ अदर डिटेल्स मिल गई हैं, जैसे कि हमको पर्टिकुलर यूज़र की डिटेल्स मिल गई हैं। फर्स्ट नेम है जॉन, लास्ट नेम है मिल्टन, ईमेल एड्रेस है John five six seven at the rate Pabbly tutes dot com, date भी हमको यहाँ पर रिसीव्ड हो गई है, ठीक है। तो हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने वेबहुक यूआरएल की मदद से Pabbly Connect पर रेस्पॉन्स कैप्चर कर लिया जब भी न्यू फॉर्म सबमिशन होगा Elementor पे। ओके, अब यहाँ पर लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ऑटोमेशन एक बार बनाना है उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, create Klaviyo subscriber from Elementor form submission. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी Elementor फॉर्म पे न्यू सबमिशन हो तो ऑटोमेटिकली जिस पर्टिकुलर पर्सन ने वो फॉर्म फिल करा है वो particular person as a subscriber create हो जाए ऑटोमेटिकली Klaviyo में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक्शन स्टेप में आना है, चूज ऐप में आपको यहाँ पर चूज करना है Klaviyo।
तो हम इधर पर चूज़ करते हैं klaviyo और नीचे एक्शन इवेंट आपको यहाँ पर चूज़ करना है add subscriber with basic details. Okay, click करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट klaviyo अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो klaviyo का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पर जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर डालना है पब्लिक एपीआई की साइट आईडी और प्राइवेट एपीआई की, ठीक है। और नीचे आपको इन्फॉर्मेशन भी गिवन है कैसे आपको एपीआई की और प्राइवेट एपीआई की मिलेगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इधर पर हाइपर लिंक पे क्लिक करना है एपीआई कीज़ पे, तो आप सीधे इस पेज पे पहुंच जाएंगे जहां से आप एपीआई की कॉपी कर सकते हैं और प्राइवेट एपीआई की भी कॉपी कर सकते हैं। तो इधर पर आप देख सकते हैं पब्लिक एपीआई की यहाँ पर शो हो रही है, तो इस की को मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और सिंपली हम इधर पर पब्लिक एपीआई की वाली फील्ड में इसको कर देते हैं पेस्ट। उसके बाद हमको यहाँ पर प्राइवेट एपीआई की भी डालना है, तो यहाँ पर हम चलते हैं। तो इधर पर आप देख सकते हैं एग्जिस्टिंग प्राइवेट एपीआई कीज मेरे को शो रही है। यहाँ से मैं कोई सी भी एपीआई की कॉपी कर लेता हूँ। इधर से आप न्यू प्राइवेट एपीआई की भी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से मैं एग्जिस्टिंग एपीआई की ले लेता हूँ, ओके, और सिंपली हम इधर पर प्राइवेट एपीआई की में इसको कर देते हैं पेस्ट। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव वाली बटन पे और आपका जो klaviyo का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं, list, email, first name, last name. तो इधर से आपको पर्टिकुलर लिस्ट चूज़ करना है जिस पर्टिकुलर लिस्ट में आप सब्सक्राइबर क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास वेरियस लिस्ट हैं, इधर पर मैं सब्सक्राइबर्स लिस्ट वाली लिस्ट में मेरे सब्सक्राइबर को ऐड करना चाहता हूँ। तो इधर से मैंने ड्रॉप डाउन से इसको कर लिया चूज़, ठीक है। तो आपको पर्टिकुलर लिस्ट यहाँ पर ड्रॉप डाउन से चूज़ करना है और उसके बाद हमको यहाँ पर डिटेल्स देना है, email, first name, last name, ठीक है। अब यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट स्टेप का ध्यान देना है जिसका नाम है मैपिंग। मतलब आपको यहाँ पर मैनुअली टाइप नहीं करना है डेटा, ना ही आपको कॉपी पेस्ट करना है। यहाँ पर आपको मैपिंग का इस्तेमाल करना है जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा आप मैप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है, तो इधर से आपको डेटा मैप करना है। तो ईमेल आईडी क्या है, John five six seven at the rate Pabblytudes dot com. First name क्या है, फर्स्ट नेम हम इधर से मैप कर देते हैं जॉन, और लास्ट नेम क्या है, लास्ट नेम है मिल्टन, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर डेटा मैप करना है। अब मैपिंग यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि मैपिंग की मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। मतलब जब भी आपका वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू रेस्पॉन्स आपको रिसीव्ड होगा फॉर्म सबमिशन पे, तो ऑटोमेटिकली वो डिटेल्स इन डिटेल्स की जगह आ जाएंगी और ये डिटेल्स चेंज हो जाएंगी क्योंकि आप डेटा मैप कर रहे होंगे। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसलिए हम इधर पर डेटा मैप करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। ईमेल आईडी यहाँ पर शो रही है John five six seven at the rate Pabblytudes dot com. तो जब आपको कुछ इस तरीके का रेस्पॉन्स रिसीव होगा मतलब आपका ऑटोमेशन सक्सेसफुली वर्क कर रहा है और आपके klaviyo अकाउंट में सब्सक्राइबर ऐड हो गया है। तो आइए चेक करते हैं, मैं आपको ले चलता हूँ klaviyo पे।
और इधर पर आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पर एक न्यू सब्सक्राइबर ऐड हो गया जिसका नाम है जॉन मिल्टन। ईमेल आईडी है John five six seven at the rate Pabblytudes dot com. इधर पर डेट एंड टाइम भी यहाँ पर शो हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप ऑटोमेटिकली Elementor form सबमिशन होने पर पर्टिकुलर पर्सन को एज अ सब्सक्राइबर क्रिएट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं klaviyo में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ये दो स्टेप का ऑटोमेशन बनाने के बाद आप आपका बहुत सारा समय बचा सकते हैं। सबसे पहले समराइज करता हूँ कि इस पूरे ऑटोमेशन में हमने क्या करा है। तो ट्रिगर में हमने लिया एलिमेंटर, ट्रिगर इवेंट हमने लिया new form submission, action step में हमने लिया klaviyo, एक्शन इवेंट हमने लिया add subscriber with basic details, जिसकी मदद से हमने सब्सक्राइबर को ऐड कर लिया klaviyo में। अब दोस्तों मैंने आपको बताया था इधर पर लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है। तो आइए इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं। हम फिर से इस पर्टिकुलर फॉर्म को यहाँ पर फिल करते हैं और फिर देखते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पर सब्सक्राइबर ऐड होता है कि नहीं। ठीक है, तो इधर पर मैं पहले करता हूँ रिफ्रेश, ओके, और यहाँ पर हम एक न्यू सबमिशन करते हैं। लेट्स से फर्स्ट नेम हम इधर पर देते हैं टेस्ट, लास्ट नेम हम दे देते हैं for example demo, and email address हम दे देते हैं for example test six seven eight at the rate Pabblytudes dot com. Send पे क्लिक करते हैं। Okay, your submission was successful. Klaviyo में चलते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑटोमेटिकली एक न्यू सब्सक्राइबर ऐड हो गया है। टेस्ट डेमो इसका नाम है, ईमेल एड्रेस है test six seven eight at the rate Pabblytudes dot com, date and time भी यहाँ पर शो हो रहा है। ठीक है, तो इंस्टेंटली यहाँ पर एक न्यू सब्सक्राइबर ऐड हो गया है हमारे klaviyo अकाउंट में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ही ऑटोमेशन वर्क करता है। अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।